नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV. मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी और सीधे रुख करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। तो आप traffic नियम तोड़ने पर भारी जुर्माना आपको चुकाना पड़ेगा। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, राज्‍यसभा में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पेश किया गया है और सड़क हादसों पर रोक लगाने के लिए सरकार की तरफ से कदम उठाया गया है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको हम बता रहे हैं। अब traffic नियम तोड़ना जेब पर भारी पड़ने वाला है। तो लापरवाही से गाड़ी चलाने पर भारी जुर्माना आपको चुकाना होगा। आपको बता दें कि राज्‍यसभा में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पेश हो गया है। सड़क हादसों पर रोक लगाने के लिए सरकार ने कदम उठाए हैं। तो नाबालिग ने एक्सीडेंट किया तो अभिभावक को तीन साल की जेल होगी। तो अगर आपने traffic नियमों की अवहेलना की तो अब ये आपकी जेब पर भारी पड़ने के साथ आपको तीन साल की सजा भी दे सकता है। तो राज्‍यसभा में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पेश हुआ है। सड़क हादसों पर लगाम लगाने के लिए सरकार की तरफ से ये कदम उठाया गया है और अब इस बिल को पेश करने के बाद traffic नियमों को तोड़ने वालों पर भारी जुर्माना जो है वो लगेगा, साथ ही जेल की सजा भी आपको हो सकती है। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको हम बता रहे हैं, राज्‍यसभा में हाथ पेश हुआ मोटर व्हीकल संशोधन बिल, अब traffic नियम तोड़ना जेब पर भारी पड़ने वाला है। तो आपको बता दें कि राज्‍यसभा में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पेश किया गया है, जिसके बाद अब किसी ने traffic नियमों की अवहेलना की, अनदेखी की तो अब आपकी जेब पर भारी जुर्माना आपको चुकाना पड़ेगा। तो साथ ही आपको जेल की सजा भी हो सकती है। अगर नाबालिग ने एक्सीडेंट किया है तो अभिभावक को तीन साल की जेल का जो प्रावधान है वो यहाँ पर रखा गया है। तो राज्‍यसभा में इस बिल को पेश किया गया है और ये बिल अब पास हुआ है। तो अब traffic नियम तोड़ना जेब पर भारी पड़ने वाला है। अगर आप traffic नियमों की अवहेलना करते हैं तो अब आपको अपनी जेब से भारी जुर्माना चुकाना होगा, जेल की सजा आपको हो सकती है। तो ये कड़ी सजा का ऐलान यहाँ पर हुआ है। तो राज्‍यसभा में मोटर व्हीकल संशोधन बिल पेश होने के साथ ही अब traffic नियमों को तोड़ने वालों पे कहीं ना कहीं भारी गाज गिर सकती है। तो ये बड़ी खबर इस वक्त ही हमको बता रहे थे और R9 TV पर पल पल की अपडेट हम आपको देते रहेंगे। आप देखते रहिए R9 TV.